इंदौर के हीरा नगर इलाके में नगर निगम की टीम अवैद रूप से बने पशुपालने के लिए बनाय गए टीन शेट को तोरने पहुची थी तब एक परिवार के सदस्यों ने छट से हमला कर दिया पशुपाल को ने यहाँ उपर से निगम की टीम पर पत्थर फिके शेग में बड़ी संख्या में गाय पाली जा रही थी जिसके कारण शेटर में गंदगी फैल रही थी इस समझ में रहवासियों ने कई बार निगम में शिकार की थी जिस पर निगम अपरायोक्त देवेनर सिंग के आदेश पर रिमूवल और कोनवड़े की एक टीम पहुची थी जिसमें यहाँ पशुपालक, बईशीलाल और उसके परिवार के लोगों ने छट से पत्थर फेके इस दोरान अचानक भगदर मजगे यहाँ नगर निगम के अधिकारियों ने पत्थर फेकने वाले लोगों के वीडियो बना लिये डाल हंडिक को भी सूचना दी गई बाद में मौके पर हीरा नगर थाने के टी आई सतीश पटेल भी पहुचे और मामला शांत कराया नगर निगम के अधिकारी यहाँ से बिना पुलस कारवाही के वापस चले गए वहीं लोगों का कहना है कि बिना जानकारी के पहुचे थे निगम कर्मी कोनवारे की टीम पर पहले भी पश्यों को साठगाट कर छोड़ने के आरोप लग चुके हैं निगम कर्मिया बिना अधिकारियों के जानकारी के पहुंचे थे, फिलाल निगम के अफसर कारवाही की बात कर रहे हैं निगम कर रहे हैं करें, कि मुद्लै करें जाँ़ाचस शाहिक राज ङुडिए इसा जएकाखि जए जपात के पताल सेे जए टालसाम राज्टनुस कौतें गानिया टालसाफते जब शिकायत आई थी तो इसके लिए कि टीम गई थी कि वहां से वो गाय को हटवा लिया जाए और करा लिया जाए फिर उसको गाय को जबती करने गए जब तो उन लोगों ने विवाज शुरू कर दिया तो चुकी में जून पांच में यहां पर बियाई हूं इसलिए मैं गया फिर और फिर वहां से उनको गाय को जबत किया तीन गाय थी और कुछ दो बच्चे थे और उसको कॉनवारा टीम सब ले गए इस बीच में अब विरोध करते हैं तो इसलिए उन लोगों ने विरोध किया लेकिन पिर हम उसको लिया थी थोड़ी बहुत उन लोगों ने धुक्का मुक्य भी की पत्राव भी किया लेकिन पुलिस Vai थे वहां पर किसी को कोई चोट नहीं आई है आप विरोध भी देख सकते हैं तो उसको अटा दिया और गायजब्त कर लिए पुलिस वालों ने खुद के संग्यान से वहीं पे उनको गिरफतार कर लिया था पुलिस वाले उसी समय अगर उस समय का आप देखेंगे तो उसी समय पुलिस वाले उन्हों को पकड़ के अपने गारी में पुलिस थी सभी लोग तेखेंगे बंसी लाल रगवंसी नाम था उसका जिसके की गाय के बाड़ा था अपना सर्फ पूरा बैशे देखेंगे सुमीत अस्थाना भावन निरिक्षक जोन कमांग पाच्छ